दोस्तों आप सभी को पता है कि ये एक बेल गाड़ा है और ये बेल गाड़ा अभी सड़ रहा है पड़ा-पड़ा किसी भी काम में या किसी भी यूप्योग में नहीं आ रहा है और ये बेल गाड़ा हमने खरीद लिया है क्योंकि ऐसे कहीं सारे बेल गाड़ी है जो कि पड़े-पड़े सड़ रहे हैं किसी भी काम में नहीं आते भंगार में जाते हैं लोगे के भाब में जाते हैं या फिर कबार के भाब में जाते हैं किसी भी किसी भी काम में आते नहीं तो हमने ये बेल गाड़ी खरी दिये और हम इसका एक बहुत ही अच्छा और सांदर जुगाड़ बनाने वाले हैं पहले हम इसके टायर अच्छे कर लेते हैं फिर आपको सब बताएंगे तो दोस्तो ये आप देख सकते हैं इसके टायर वगएरा बिल्कुल कमप्लेट कर दिये हमने वेलोक के एकदम अंदर नए टूबल डलवाए हैं और हमने टायर बिल्कुल कमप्लेट कर दिये और हम इसकी अब ट्रोली बनाने वाले हैं जो कि ट्रेक्टर से उप्योग में होगा और ट्रोली ऐसी बनाने वाले हैं तक किसी को पता भी अंदाजा भी नहीं लगेगा कि ये वाकई में बेल गाड़ी थी तो इससे पहले हम एक बार इसको टेस्ट करके देखेंगे कि क्या ये वाकई में काम करेगी या नहीं करेगी ट्रेक्टर के पीछे एक बार काम करेगी तो इसके लिए हम स्टार्ट करते हैं पहले तो ये इसके चारों हटा देते हैं तीनों हटा देते हैं इसके जो भी साइड में और ये भी लोय के बनने वाले हैं अब ये बेल गड़ा हमने सिर्फ और सिर्फ छे अजार में खरीदा है जो कि सड रहे हैं तो अब कबार के बावी जा रहे हैं तो सबसे पहले जो बेल जोतने वाला था इसको हम हटा देते हैं क ट्रॉली बनाने वाले हैं ताकि आपको किसान भाई को अंदाज आने लगेगा कि क्या सच में यह बेल गाड़ी थी इसके उपर पूरा लो एका सब कुछ डलवाने वाले हैं तो पहले एक बार इसको चेक करें हैं तो इसको पहले काट देते हैं जी आप आगे का देख रहे है इसको तो हमने इसको अब पूरी तरीके से काट दिया है क्योंकि यह पतला था और टर्च होता ट्रेक्टर के तो काम नहीं आता और अब हम आपको दिखाते हैं कि आगे का प्रोसेस क्या है और अब हम इसका उप्यूक करने वाले हैं इसके अंदर क्योंकि अभी हमें चेक करना है यह बेलगाड़ा तो इसके लिए इसकी खास जरुत पड़ेगी ही और इसको भी यहां से मोड़ना पड़ेगा और यह इस तरीके से हम इसके नीचे लगा देंगे पूरा फिट करके इसके अंदर डाल देंगे इसको मोड के मोडने के बाद इसको डाल देंगे अंदर तो चलिए हमें इसको पहले मोड देते हैं यहां से मोडना बहुत ही जरूर ही है क्योंकि उसके अंदर चला जाएगा तो यह सपोर्ट में रहेगा यह हमने पुरी तरीके से मोड दिया है और अब इसको भी अटा देते हैं इसकी जरूर नहीं रहेगी ट्रैक्टर के पिछे एक बहुत ही इच्छे और अच्छा काम करके भी दिखाऊंगा कि इसमें काम करता है या नहीं वो भी अभी में आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा और इसकी जो ट्रॉली बनेगी उसका वीडियो नेक्स्ट वीडियो के अंदर आएगा और वो भी बहुत ही जल्द बताने वाला हूँ जो कि सस्ते में काम होने वाला है हमने सारा सर्वे कर लिया एक बार चलिए अभी इसके अंदर वो लगा देते हैं या आप देख सकते हैं इसकी कंडिसन अभी क्या है ये अभी इसके अंदर डाल देते हैं इसके ंदर डाल के फिर पूरा बानना पड़ेगा इसको रस्ची से पूरा बताइट बान देंगे बाद में हमैं विल्ड़ करवा के कर देंगे लेकिन अभी यह रस्ची हमारे काम में आने वाली है जो कि हम अभी weld नहीं करवाएंगे क्योंकि अभी test करना है यह आप देख सकते हैं हमने पूरा बात दिया है रसी से बिलकुल tight जो कि हिलने वाला नहीं है यह देखिए आप जो रसी हमने खोली थी वही वापिस डाल दिया और यहां से हम tractor के अंदर डालेंगे यह hook जो हमने मोड के बनाया है इसको हम अंदर डालने वाले हैं यह देख सकते हैं आप तो दोस्तों सब कुछ ready हो गया है और आप हम इसको लगा रहे हैं tractor के पीछे tractor के साथ इसको जोड रहे हैं यह आप देख सकते हैं यह वही ट्रॉली वाले पिन हमने इसके अंदर डाली और बिल्कुल फिट तरीके से बैठ गई इसको नीचे डाल दिया यह हो गया बिल्कुल फिट और अब हम चलते हैं इसको लेकर के लोड करने के लिए यह आप देख सकते हैं अब हम चलेंगे इसको लोड करने के लिए तो दोस्तों जो मोड है उसके अंदर भी बिलकुल आसानी से ये बेल गाड़ी ने मोड ले लिया है तो दोस्ता आप देख सकते हैं कि ये रस्ते के अंदर किस तरीके से काम कर रहा है देखिए रस्ता है बिलकुली पतला सा रस्ता है जो की सिर्फ ट्रेक्टर चल सकता है उस रस्ते में ये इस तरीके से काम करती है आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से चल रही है जैसे ट्रॉ तो दोस्तों आगे एक और मोड और हम इसी मोड के अंदर यहां पर इस बेल गाड़ी को लोड करने वाले हैं फिर आपको दिखाएंगे और यह मोड के अंदर हमने मोड दिया है ट्रेक्टर प्लस बेल गाड़ा मिनी ट्रॉली भी अभी समझ सकते हैं यह मिनी ट्रॉली जितना तो काम कर ही पाएगी अभी तो फिर बनाने के बाद तो बहुत इच्छा काम करेगी जो कि बनाने वाले हैं हम और वो भी सारी बात किलिर हो चुकी है लोहार के साथ हमारी यह है यहीं पे हम मोड कर सीधा करेंगे इसको यह देखे किस तरह के से काम करते हैं कोई लोड नहीं बहुत ही आसानी से घुम जाती है यह आप देख सकते हैं किस तरह धलान है यह रूप भी जाएगी वापिस और यहीं पर हम स्टॉप करते हैं इसको लोड करने के लिए तो दोस्तों हमने मिनी ट्रॉली को एक बार फिर लोड कर दिया है और अब हम इसको लेकर चलते हैं खुले खेत में और वहाँ आपको दिखाएंगे इसको मोडने में कोई भी दिक्कत नहीं है बहुत ही आसानी से यह मोड जाती है किसी भी दिक्कत के बिना दबा के जा रहा है ना स्पीड के साथ तो दोस्तो हम आ गएं खेत के अंदर और अब आपको घुमा के चला के आगे पीछे करके दिखा देते हैं कि वाकई में ये काम करेगी की नहीं हम इसके उपर जो खर्चा करने वाले हैं वो काम आएगा या नहीं गए खर्चा करेगी के उपर्चा के चैप अपर्चा के लेगे हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से ये घूम रही है बिना किसी लोड के या कहीं टच होने के बिना ही ये मोड जाती है अब रिवस होके खाली करके भी दिखा देते हैं हाला कि इसके अंदर हाइड्रोलिक सिस्टम नहीं आएगी लेकिन हम ऐसी सिस्टम से करवाएंगे जो कि बिल्कुल हाइड्रोलिक की तरह ही हो ये अब हम तो अब हम इसको खाली करके भी दिखा देते हैं और वो भी बिल्कुल आसानी से मैनत नहीं लगेगी तो दोस्तों इसको खाली करने के लिए हम इसकी पीन को निकाल देते हैं और फिर बेल गाड़ी को उपर कर देते हैं आगे से उठा देते हैं तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से बिना मैनत के भी खाली हो सकती है हाइड्रोलिक की तरह और इसकी सिस्टम हम ऐसे ही बनाने वाले हैं तो दोस्तो आप सभी ने देखा कि इसने कितना अच्छा काम किया है जो कि मिनी ट्रॉली जितना एक बार के लिए इसने काम कर दिया अब हमें इसकी बड़ी ट्रोली बynnाने वाले हैं और सबसे पहले हम इसमें ये काम करवाएंगे कि यहां पर, यहां से, यहां से लोए के सपोर्ट ले करके इसको मजबूत बynnाने वाले हैं जो कि यहां तक आएगा ट्रेक्टर तक और यहां पर हम एक ऐसा हुक बना देंगे ताकि इसके अंदर फिट होगा जो ट्रॉलियों के अंदर आता है सैम उसी तरह हम बनाएंगे एक काम हमें सबसे पहले ये करना होगा दूसरा काम ये आप जो गैप देख सकते हैं ये गैप सबसे ज़्यादा है अभी जो कि पीछे मीनी ट्रॉली जितना है तो ये हम यहां तक भर देंगे लोए से वैल्ड करवा के सारा यहां तक लंबाई इसकी बड़ा देंगे ताकि ये लंबी हो जाएगी और ट्रॉली की तरह काम में आ जाएगी और दूसरा काम इसमें हम ये करवाएंगे कि जो ये फड़के हैं इसको हम हटा देंगे लकडी के फड़के हटा के लोए के डलवाएंगे और फॉल्डिंग उपर बंद हो जाएंगे वापिस खुलेंगे इस तरीके से हम तनों फड़के बनाने वाले हैं और यही Lindsay में नहीं की साइज में भनाएंगे और उसके बाद में हम यहां पर इसकी अंदर चद्र दलवाएंगे लोए की चद्र जो हाती है टॉली यों के अंदर us ansch simplemente उसके तरह से पूरी अंदर दलवा देँगे जो कि लंबाई बढ़ जाएगी और ये जो पिछला फटका है जो वो भी इसी तरह से बन जाएगा ओपन प्लस बंद हो जाएगा तो इस तरीके से हम इसके अंदर चेंज करवाने वाले हैं जो कि कलर वगरा सब कुछ हो जाएगा आपको ये वीडियो इसलिए दिखाया ताकि बाद में आप सभी को ऐसा ना लगे कि क्या वाकई में ये बेल गड़ी थी और हम इसकी जो बात है वो हमारी लोवार के साथ हो चुकी है जो कि वहाँ पर हमें बताया गया है कि 55 रुपे के इसाब से हम ज्यादा से ज्यादा 200 किलो लोवा इस्तेमाल करेंगे तो 11,000 रुपे बनते हैं 11 प्लस हमने इस बेल गड़ी के भी 6,000 रुपे दिये थे तो 11 प्लस 6 यानि कि 17,000 में ये हमें कम्प्लेट होने वाली है और वो भी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में जरूर दिखाएंगे जो ट्रॉली बनने वाली है वो भी बिलकुल सही तरीके से दिखाएंगे कि क्या क्या इसके अंदर डाला है और जो किस तरीके से बनती है वो भी आपको सरू से लेके आन तक दिखाएंगे तो दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल भी ना भूले और अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल भी ना भूले क्योंकि हम tractor से जूड़ी हर खबर यहां पर लाते रहते हैं नए tractor की माईती, पुराने tractor की माईती, tractor की average के बारे में कोई भी tractor की जानकारी के लिए हम यहां पर आपको दिखाएंगे वीडियो तो दोस्तों चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें और तब तक हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में और आखिर में आप एक वीडियो का आनंद ले लिजिए लास्ट में जै हिन जै भारत जै जवान जै किशान स्क्राइब को स्क्राइब करता है